नमस्कार सज्जनों, ये जो वीडियो है ये mulank 9 वालों के लिए है। और mulank 9 किनका होता है? किसी भी महीने की 9 तारीख, 18 तारीख और 27 तारीख में जिनका जन्म होता है उनका mulank 9 होता है। और इसका जो स्वामी होता है मंगल होता है। तो ऐसे व्यक्ति बहुत साहसी होते हैं, हिम्मत वाले होते हैं, जोखिम लेने वाले होते हैं, दान देने के अंदर अग्रणी होते हैं, हर किसी की सहायता के लिए तत्पर हो जाने वाले होते हैं, जोखिम लेने वाले, सभी के सहायक और हर किसी के लिए सहायक, यानी किसी का अहित करना ये नहीं जानते। मौत मंजूर है लेकिन मात मंजूर नहीं है, हारना नहीं सीखा इन लोगों ने। और ये इज्जत के लिए है, मर भी सकते हैं और मार भी सकते हैं, यानी इज्जत इनके जीवन के अंदर सर्वोपरि स्थान प्राप्त करके रहती है। और ऐसे लोग या तो सेना में होते हैं, पुलिस में होते हैं, तो अपने इन इन क्षेत्रों के अंदर आगे इनको और कौन-कौन से जो हैं क्षेत्र इनको काम कर सकते हैं उसके बारे में मैं बताऊंगा। जब जब भी मंगल जो है कमजोर, नीच राशिस्थ, वक्री, दोषी, अस्त, पाप मध्य होगा तो आपको मानसिक नियंत्रण के ऊपर ध्यान देना चाहिए। क्रोध एकदम से आता है, झल्लाहट, दुर्घटना, चोट, अंगों की शिथिलता, हृदय का रोग, रक्तचाप, और ऐसे समय पर हनुमान जी की पूर्ण मनोयोग से आपको आराधना करनी चाहिए। मंगलवार को गेहूं के चूर्ण का यानी आटे का रोट बना करके गुड़ घी युक्त जो है लड्डू बना करके हनुमान जी को भोग लगाएं। और यह उपाय संपूर्ण ऐश्वर्य, धन धान्यदायक, अरिष्टनाशक और मंगलकारक है। मंगलवार को एक बार भोजन करें और शुद्ध घी का दीपक जला करके और हनुमान जी की प्रार्थना करें। हनुमान जी को जो है आप प्रसन्न करें, उनका कोई भी मंत्र जाप करें। इसके बाद ऐंग ओम ऐंग ह्रीं हनुमते रामदूताय नमः। ओम ऐंग ह्रीं हनुमते रामदूताय नमः। इस मंत्र का आप यथाशक्ति आप जाप करें और अपने जीवन के अंदर आपको किस किस प्रकार के व्यवसाय करने चाहिए वो मैं आपको बताता हूं। वैसे जीवन का नवां वर्ष, अठारहवां वर्ष, सत्ताईसवां वर्ष, छत्तीसवां वर्ष, पैंतालीसवां वर्ष, चौवनवां वर्ष, तिरसठवां वर्ष, बहत्तरवां वर्ष, जिसका mulank 9 बन जाए वो वर्ष आपके लिए महत्वपूर्ण होंगे। उस समय पर मिलने वाले अवसरों को हाथ से ना जाने दें। आपको जीवन यापन के लिए संगठन बनाना, संघ का संचालन करना, नियंत्रण, चिकित्सा का कार्य, धर्म उपदेशक, सैन्य विभाग, गोला बारूद, आतिशबाजी का व्यवसाय या फिर वकालत का व्यवसाय, औषधि विक्रय, मेडिकल स्टोर, लोहे का कार्य व धातु के कार्य और प्रभुता कार्य करने चाहिए जिसके अंदर आपकी प्रभुता रहे। कार्य क्षेत्र पूर्व दिशा के अंदर है या उत्तर पूर्व के अंदर या फिर जो है दक्षिण पश्चिम के देश विदेश के अंदर आप व्यापार कर सकते हैं, जिसके अंदर इंडोनेशिया, बेलग्रेड, सिक्किम, पेरिस आदि जो है स्थान आप कार्यक्षेत्र के लिए चुन सकते हैं। और अपनी जीवन के अंदर उन्नति को प्राप्त करने के लिए एक अच्छा मूंगा भी आपको धारण कर लेना चाहिए। उपासना के लिए इष्ट देव आपके हनुमान रहेंगे। दिन आपका लिए शुभ जो है मंगलवार रहेगा। और कभी भी इन 9, 18 और 27 तारीख के अंदर मंगलवार पड़े तो उस दिन कोई भी कार्य आप प्रारंभ करेंगे तो वो जीवन के अंतिम छोर तक, लक्ष्य तक आपको लेकर के जाएगा। तो ये सब मैंने आपको बताया। बाकी और कुछ जानकारी की आवश्यकता है तो इन नंबरों पर आप संपर्क करें। कार्यालय से अपॉइंटमेंट जो है निर्धारित करें। कार्यालय की सेवाएं भी हैं वो भी आपको अर्पण करनी है और जो भी कुछ आप जानना चाहते हैं वो आप जान सकते हैं, लाभ उठा सकते हैं, अपने जीवन को उन्नत बना सकते हैं। नमस्कार।
हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा-पाठ, कर्मकांड, संगीत में विवाह, गृह क्लेश, काल सर्प दोष, व्यापार में रुकावट व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one, देवज्ञ सच्चिदानंद वशिष्ठ जी से वास्तु, ज्योतिष, वैदिक अनुष्ठान, पूजा पाठ, महामृत्युंजय पाठ, शतचंडी पाठ, बगलामुखी पाठ, भैरव अनुष्ठान आदि, राशि रत्न, रुद्राक्ष, कवच आदि हेतु संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. हमारी website है W W W dot Shree Vashishth dot com.